मुरी राजुस्तान में अमेरिकी सेना के साथ भारतिय सेना के जवान इन दिनों युद्ध अभ्यास में जुटे हैं 22 सितंबर तक चलने वाले इसों युद्ध अभ्यास में दोनों देशों के एक हजार से जादा सैनेक हिसा ले रहे हैं युद्ध अभ्यास के दौरान आतंके खत्रों से निपटने का अभ्यास किया जाएगा भारतिय सेना यहां रेतिली जमीन पर अपने अदबुद युद्ध कौशल का प्रदर्शन करेगी भारत और अमेरिका के सयुप्त युद्ध अभ्यास का शांदार अगाद राजिस्थान की रेतिली जमीन दे रही है सेना के शौरे का प्रदर्शन जमीन से आसमान तक युद्ध कौशल का अदबुद प्रदर्शन राजिस्थान की महाजन फील्ड फाइरिंग रिंज में इन दिनों हल चल बढ़ी हुई है अमेरिकी सेना की एक बटालियन यहां भारतिये जवानों के साथ युद्ध अभ्यास में जुटी है अमेरिका की 11th Airborne Division की 1224 बटालियन के 600 जवान भारतिये सेना के साथ रेतीली जमीन पर अपनी काबिलियत का प्रदर्शन कर रही हैं भारत की तरफ से राजपूत रेजिमेंट के जवान इस सेन्मे अभ्यास में भाग ले रहे हैं राजपूत रेजिमेंट के जवानों के साथ सेना के कुल 600 जवान इस मेगा एक्सेसाइस का हिस्सा बने हैं सीमा पर हर अलाके में दुश्मन से मिलने वाली चुनौतियां भी अलग-अलग होती हैं पाकिस्तान से सटी भारत की पश्टिमी सीमा के एक बड़े हिस्से की जमीन रेतीली है इस रेतीली जमीन पर दुश्मन को परास्त करने के लिए अलग तरह के युद्ध कॉशल की जरूरत होती है भारते सेना को ऐसे मुकाबलों का एक लंबा अनभव है और अब यही गुर अमेरिकी सेना के जवान भारतीय सेनी को से सीख रहे हैं मैं आक्षा करता हूं कि एक्सराइज है और हमारी रिलेशन्शिप जो कि हमारी दोनों देश्यों के उसको फर्दर सुलिदिफाइए करेंगे इसके साथ की युद्ध की रणनीती बनाने का अभ्यास भी होगा इस दोरान रेतीली जमीन पर युद्ध कौशल बढ़ाने पर फोकस किया जाएगा युद्ध अभ्यास जोइन्ट एक्सराइज का इस साल वीश्वा संसकरण है भारत और अमेरिका साल 2004 से चल रही इस सालाना एक्सराइज की बारी बारी में जबानी करते हैं युद्ध अभ्यास 2024 जैसी जोइन्ट एक्सराइज से भारत और अमेरिकी सेना को मिलकर किसी भी मिशन को पूरा करने में सहायता मिलती है भविश्य में अगर किसी दुश्मन ने कोई चुनोती पेश की तो दोनों सेनाएं मिलकर उसका मुकाबला कर पाएंगी ये युद्ध भ्यास दोनों सेनाओं के एक दूसरे से बेहतर तालमेल बनाने का भी मौका दे रहा है साथ ही ये दोनों देशों के बीच बेहतरीन रिष्टे की मिसाल भी बन गया है धियरो रिपोर्ट गुड्डिस टुडे